तो दोस्तों welcome back my new video. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत के टॉप फाइव Electric Scooters के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे simple one electric scooter की, जो कि Bengaluru based startup company Simple Energy द्वारा तैयार किया गया है। सिंपल वन देश की सबसे ज़्यादा ड्राइविंग रेंज देने वाली Electric Scooter है, जो कि 236 यानी कि 236 किलोमीटर पर चार्जिंग की रेंज देने का दावा करती है। और इस Electric Scooter में 4.8 किलोवाट आवर के लिथियम आयन बैटरी पैक का यूज़ किया गया है। साथ ही कंपनी का कहना है कि सिंगल लूप फास्ट चार्जर से इस Electric Scooter को केवल एक मिनट चार्ज करने पर इस स्कूटर को ढाई किलोमीटर तक चला सकते हैं। इसकी टॉप स्पीड 105 किलोमीटर यानी कि 105 किलोमीटर प्रति घंटा है। और यह electric scooter 0 to 40 kilometre per hour की स्पीड केवल 2.95 सेकंड्स में ही पकड़ लेता है। और अगर आप simple one electric scooter के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और बात करें Ola Electric Scooters की, तो इस Electric Scooter को दो मॉडल में डिजाइन किया गया है, Ola model S one and S one pro. Model S one electric scooter की ex showroom price ninety nine thousand nine hundred ninety nine rupees यानी कि एक लाख, जबकि एस वन प्रो की ex showroom price one lakh twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees यानी कि एक लाख तीस हज़ार बताई गई है। साथ ही ओला एस वन में 2.97 किलोवाट आवर की बैटरी पैक और एस वन प्रो में 3.9 किलोवाट आवर की बैटरी पैक का यूज़ किया गया है। एस वन प्रो को एक बार फुल चार्ज करने पर एक सौ इक्यासी किलोमीटर की शानदार ड्राइविंग रेंज देता है। और बात करें इसकी चार्जिंग टाइम की, तो इसको फुल चार्ज करने में छः घंटे तीस मिनट का समय लगता है। वहीं अगर हम रेगुलर चार्जर नहीं यूज़ करके फास्ट चार्जर का यूज़ करें तो बैटरी को केवल 18 मिनट चार्ज करने पर 50% तक चार्ज हो जाती है, जो कि 75 किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज देती है। और आपको बता दें कि इसकी टॉप स्पीड 115 यानी कि 115 किलोमीटर पर आवर्स है। साथ ही कंपनी का कहना है कि मॉडल एस वन प्रो केवल तीन सेकंड्स में 0 टू 40 किलोमीटर की स्पीड में आने में सक्षम है। और अगर आप Ola Electric Scooter के कलर्स, ड्राइविंग मोड्स, ईएमआई जैसे और भी फीचर्स के बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो आइए बात करते हैं Ather 450X की। तो यह electric scooter manufacturer company Ather Energy द्वारा तैयार किया गया है और इस Electric Scooter में 6 किलोवाट के इलेक्ट्रिक मोटर का यूज किया गया है, जो कि 8 बीएचपी की मैक्सिमम पावर और 26 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। एथर एनर्जी का कहना है कि यह Electric Scooter एक बार फुल चार्ज करने पर इको मोड में 85 किलोमीटर तक चला सकते हैं, जबकि राइड मोड में यह 75 किलोमीटर की रेंज देती है। इस स्कूटर में 2.9 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी का यूज किया गया है, जो कि फुल चार्ज होने में 4 घंटे 45 मिनट का समय लगता है। और बात करें इसकी टॉप स्पीड की, तो इसकी टॉप स्पीड 90 किलोमीटर पर आवर्स है। साथ ही कंपनी का दावा है कि 450X केवल 3.3 सेकंड्स में ही 40 की स्पीड में आ जाती है। और बात करें इसकी प्राइस की तो पुणे में Ather 450X की एक्स शोरूम प्राइस एक लाख बाईस हज़ार नौ सौ सोलह रुपये, जबकि दिल्ली में एक लाख तेरह हज़ार चार सौ सोलह रुपये में ही अवेलेबल है। तो अब बात करते हैं बजाज चेतक की। तो यह Electric Scooter कंपनी की फर्स्ट Electric Scooter है जो कि दो वेरिएंट्स में लॉन्च किया गया है, अर्बन एंड प्रीमियम वेरिएंट। और साथ ही इस Electric Scooter में 3.8 किलोवाट की इलेक्ट्रिक मोटर का यूज किया गया है, जो कि 4.1 किलोवाट की पीक पावर प्रोड्यूस करती है। चेतक Electric Scooter में 3 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी का यूज किया गया है, जो कि सिंगल चार्जिंग में 95 किलोमीटर की टॉप रेंज देती है। और आपको बता दें कि इस स्कूटर की बैटरी को फुल चार्ज करने में पाँच घंटे का समय लगता है। साथ ही कंपनी का कहना है कि इस Electric Scooter की बैटरी लाइफ सेवन ईयर्स या सत्तर हज़ार किलोमीटर्स है, जिस पर कंपनी थ्री ईयर्स या पचास हज़ार किलोमीटर्स की बैटरी वारंटी देती है। और बात करें प्राइस की तो इस Electric Scooter की पुणे में एक्स शोरूम प्राइस एक लाख बयालीस हज़ार छः सौ बीस रुपये है। तो आइए अब बात करते हैं नंबर फिफ्थ यानी कि T V S iQube की, जो कि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर का फर्स्ट Electric Scooter के रूप में लॉन्च किया गया है। टी वी एस का बैटरी से चलने वाले इस Electric Scooter में 4.4 किलोवाट की इलेक्ट्रिक मोटर का यूज़ किया गया है, जो कि केवल 4.2 सेकंड्स में ही 40 की स्पीड पकड़ लेता है। इसकी टॉप स्पीड 78 किलोमीटर यानी कि 78 किलोमीटर प्रति घंटा है। साथ ही इसमें 2.25 किलोवाट और लिथियम आयन बैटरी का यूज़ किया गया है, जो कि एक बार फुल चार्ज करने पर 75 किलोमीटर की रेंज देती है और इसकी भी बैटरी को चार्ज करने में पाँच घंटे का समय लगता है। Company T V S iQube electric scooter के साथ थ्री इयर्स या पचास हज़ार किलोमीटर तक की वारंटी देती है। तो मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।